बात उस वक्त की है जब भगवान बुद्ध इस धर्ती पर आउतरित थे, एक आदमी जिसके पास धन दोलत की कोई कमी नहीं थी, जीवन बिताने के लिए एक चरित तुरुआन पत्नी और राम लक्ष्वन जैसे दो बच्चे भी थे, सब कुछ था उसके पास, फिर एक दिन उस आदमी के मन में भगवान को पाने की लाल सा जगी, उसने सोचा कि मैंने बहुत सारा धन कमा लिया, अब कभी भी धन की कमी तो नहीं आएगी, और धन के अलावा भी मुझे किसी भी चीज की कोई परेशानी नहीं है, बस अब बचे कुछे जीवन में मुझे इश्वर के दर्शन करने हैं, उस आदमी ने इश्वर को खोजने की ठान ली, इश्वर को खोजने की शुरुआत उसने मंदिरों और धर्म स्थलों का निर्मान करवाने से की, पर बहुत सारे मंदिर बनवाने के बाद भी उसे इश्वर के दर्शन नहीं हुए, फिर उसने दान पुन् की तीरत यात्रा करनी चाहिए उस आदमी ने बहुत से तीरत इस्थलों की यात्रा की और उनके दर्शन किये ऐसे ही 20 साल गुजर गए पर उस आदमी को इस वर कहीं नहीं मिले भगवान को पाने की कोशिश करते करते वो इनसान ठक गया और आखिरकार एक दिन महात्मा बुद के पास पहुँच गया और कहने लगा कि हे बुद्ध मैं 20 साल से इश्वर को खोज रहा हूँ पर मुझे इश्वर कहीं भी नहीं मिले क्या आप मुझे इश्वर को पाने का कोई मार्ग दिखा सकते हैं उस आदमी की बातें सुनकर महात्मा बुद्ध उससे पूछने लगे कि इश्वर को खोजना कोई बड़ी बात नहीं है वो तो बड़ी आसाने से मिल जाते हैं अच्छा तुम ये बताओ कि इश्वर को खोजने के लिए तुमने क्या किया और कहां कहां खोजा वो आदमी बुद्ध को सारी बात बताता है कि मैंने बहुत सारे मंदिरों और धर् पिल्तिस्तलों के दर्शन भी किये, फिर भी मुझे इश्वर के दर्शन नहीं हुए, महात्मा बुद्ध उसकी बातें सुनकर हस पड़े, और कहा, ठीक है, तुम्हे इश्वर के दर्शन करने है न, तुम शाम के वक्त मेरे पास आ जाना, तुम्हे इश्वर मिल जाएंगे, वो आदमी आश्चरिय से बरकर वहां से चला गया, वो सोच रहा था कि बुद्ध मुझे कैसी इश्वर के दर्शन करा सकते हैं, फिर कुछ देर बाद संध्या होने को आई, पर महात्मा बुद्ध संध्या होने से पहले कुछ ढून रहे थे, उनके शिश्चों ने आकर कि मेरे पास एक कीमती मोती था, परंतु वो कीमती मोती खो गया है, उसे ही ढून रहा हूँ, महात्मा बुद्ध की बात सुनकर शिश्चे भी उस मोती को ढूनने में लग गए, सभी मोती को ढून ही रहे थे, कि इतने में वो आदमी भी वहाँ पर पहुँच गया, उसने द ए बुद्ध आप क्या ढून रहे हैं, महात्मा बुद्ध ने बताया कि मेरा कीमती मोती खो गया है, उसे ही ढून रहा हूँ, ये सुनकर वो आदमी भी उस खोई हुए मोती को पूरी लगन से ढूनने में लग गया, ढूनते ढूनते रात होने को आई, पर मोती नहीं मिला, वो आदमी परिशान हो गया, और फिर उसने महत्मा बुद्ध से पूछा, कि गुरू जी आपने आखरी बार मोती को कहा देखा था, ठीक से याद कीजिए, महत्मा बुद्ध सोच कर बताते हैं, कि मैंने आखरी बार वो मोती कुटिया के अंदर देखा था, ये सुनकर वो आदमी गुस्से में आ गया, और बुद्ध से कहने लगा, आप में थोड़ी से भी अकल नहीं है बुद्ध, अगर मोती आपकी कुटिया के अंदर गुम हुआ है, तो कुटिया के अंदर ही मिलेगा ना, बाहर थोड़ी मिलेगा, आप सब बेकार में इधर उधर ढून रहे और मुझे भी अपने साथ ढूनवा रहे हैं, आप अपना तो समय वैर्थ कर ही रहे हैं और दूसरों का भी समय वैर्थ कर रहे हैं, फिर महत्मा बुद्ध उस आदमी की तरफ देखकर मुस्कुराने लगे, ये देखकर वो आदमी बोला, कि हे बुद्ध, आप हस्क्यों र इधर उधर ढून रहे हो, तुमने उसे कभी अपने अंदर की कुटिया में खोजा ही नहीं, इश्वर कभी खोजने से नहीं मिलते, उसके लिए तन और मन पवित्र होना चाहिए, तभी इश्वर के दर्शन होते हैं, अगर तुम इश्वर के सच्चे दर्शन करना चाहते ह तो इधर उधर बटकना छोड़कर अपनी अंतरात्मा में ध्यान लगाओ, इश्वर तुम्हें वहीं मिलेंगे, अपने अंदर के इश्वर को तुम देख लोगे, तो हर जगे, हर इंसान में तुम्हें बस इश्वर ही दिखाई देंगे, महात्मा बुद्ध की अमरित भर वानी सुनकर उस आदमी को अपनी गलती का एसास हो गया, और बुद्ध के चरणों में गिरकर माफी मांगते हुए कहा, कि मैं बेकार में ही इधर उधर बटक रहा था, वास्तों में तो इश्वर हमारे अंदर ही होते हैं।